नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे डियलेट एक्जाम 2022 लेटेश्ट अपडेट के बारे में तो आज हमारी तारीक हो चुकी है 20 जन्मरी 2022 की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की ब्रेकिंग होंगी और क्या दोस्तों अभी भी 33 समेश्टर को प्रमूट किया जा सकता है इसको देखेंगे यूपीटेट एक्जाम लेटेश्ट अपडेट क्या है तो दोस्तों आपको बता दे लगा था परिच्छा इस्तगीत होने का सिल्सला जारी है लेकिन अभी तक यूपीटेट 2022 को इस्तगीत नहीं किया गया है ठीक है आप देख सकते हैं कि कोरोना के कारण टली PCS 2021 मुख के परिच्छा तो दोस्तों यहाँ पर यूपीटेट 2021 नायम उसका भी है जो कि भी हमारा 3 जनवरी को पेपर होने वाला 3 जनवरी 2022 को ठीक है तो क्या दोस्तों इस पेपर को टाल जाएगा पूरी अपडेट हम आपके सामें रखेंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि PCS मेंस इस्तगीत अब 23 सिले के सब्ताइस मार्च तक होगी परिच्छा तो दोस्तों आप सोचिए कि कोरोना की कारण इतनी बड़ी बड़ी परिच्छा नि कंटे के अंदर 3 लाग से जादा कोरोना के नए मामले सामने हैं तो दोस्तों यह रिकॉर्ड है इस साल पहली बार अभी 3 लाग को कोरोना के मामले टच्छ कर गए 493 लोगों की जान दे गई है उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं जो हमारे एक्जाम निशन फॉर्म त देखेंगे फिलाल दोस्तों देखें चतुर समेश्टर स्कूटनी के जो भी अपडेट आईगी वो अपडेट भी हम आप तक पहुचाएंगे इस कूटनी के लिए जो ऑनलाइन आविदन के प्रक्रिया है वह 29 दिसंबर से लेके 17 जनवरी 2022 तक चलनी है तो अगर अभी तक आपने चतुर समेश्टे स्कूटनी के लिए आविदन नहीं किया है तो इसको आविदन कर सकतें अब दोस्तों आपके मण में मैं को और सवाल होगा कि भ 라ईया इसकूटनी के आविदन की प्रक्रिया तो हो गई' लेकिन जो हमारा प्रतम समेश्टा, दोतीय समेश्टा, तरतीय समेश्टे स्कूटनी के लिए ओनलाइन आवेदल लिया गया था उसका रिजल्ड कपता काएगा देखे दोस्तों जिन बच्चों की सेकेंड समेश्टर में बैक है, उनकी लिए स्कूटनी में पास होना जरूरी था अब कोई फायदा तो नहीं, वैसे क्योंकि प्रमोट किया नहीं गया, वैसे ठीक है नहीं पास होते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग बैक पेपर की तैयारी अच्छे से करिएगा और पेपर को क्लियर करिएगा लेकिन दोस्तों जब यह हो जाता कि वह जो बच्चे पास हैं, उनको प्रमोट किया जाता तो फिर आपका नुकसा ज़्यादा होता कि यहार हमारी बैक लगी और हम प्रमोट नहीं हो पाएंगे तो खुल मिला कि दोस्तों सभी बच्चों को ठर्ड का ही पेपर देना पड़ेगा जितने बच्चों की बैक लगी थी सेकेंड समेश्टर में पहले दोस्तों या जो इस बार जो बैक पेपर हुआ जो बच्चे पास हो गएं जिनकी तकरीबन संक्या 23,000 के आज़ पास है वो बच्चे भी ठंड का ही पेपर देंगे तो फिलाल दोस्तों प्रमोट को लेकर कोई भी ऑफिशल नोटिस नहीं आईए तब तक नोटिस नहीं तब तक तो कुछ कहा है नहीं जा सकता कि प्रमोट होंगे कि नहीं तो इससे बैतर कि आप लोग तैयारी बढ़ियां से करिए तो अगर आप ने ऑनलाइन आवेदन नहीं किया देखिए रेजटेशन दोस्तों डेट निकल चुकिए तो एक बार आप कॉलेज से संपर कर लिजेगा ये किसी कारण बस अगर आपका रेजटेशन नहीं किया तो भाईया कॉलेज वाले ही कर सकते हैं या दोस्तों आप डा आपको पता यूपिटेट पास भी करके आपको नौकरी थोड़ी नहीं मिलेगे जैसे आप में से काफी बच्चों ने पीटी के पेपर क्लियर क्या होगा ठीक है पेट का पेपर आपने हो सकता दिया हो क्या पेट पास करके नौकरी आपको मिल गई बताए इससे अच्छा आप समय लेकपाल की भरती हो गई होती तो हो सकता है कि अब तक आपके पास जोइनिंग लेटर आ जाता है तो लेकपाल के लिए आउलाइन आवेदन की प्रतिया चल रही है तो उसको भी आप अप्लाई कर दीजेगा ठीक है तो यह दोस्तों बात हो गई तो PCS मेंस दोस्त इस्तगीत किया अगर देख सकते हैं आप दोस्तों यह बड़ी अपडेट है ठीक है सोचिए लेकिन अभी तक यूपीटेट की दोस्तों अपडेट नहीं आ रही है बच्चे यूपीटेट को लेकर ज्यादा परिस लाग से ज्यादा बच्चों ने आवेदन किया है हुई तो निलम्मित होंगे जिम्मेदार तो दोस्त यह बड़ी अपडेट है जो कि हम आपके सामने रख रहे हैं अपडेट आईए गौरी गन से हमेठी से सिच्चक पातरता परिच्चा को नकल भीन कराने की कवायत तेज हो गई है मंगलवार देर सामता कलेक्टरेट सभा गार में डीम ने मादमिक सिच्च विबाग के साथ नामित केंदर वेऊस्तापक मईस्टेट वफपरेविचा के साथ बैठक करता गयारियों की समिच्चा किये है उसके बाद दोस्तों देख सकते कि टीटी परिच्चा के बाद तेज होगा सिच्चक पातरती का अंदोलन में सिच्छक भर्ती भी प्रभावित होने के असंका बढ़ गई है सिच्छक भर्ती के लिए 22 दिसंबर को बहवार एवं संगयनात्मक केंद्र यानी में मतलब असिस्टेंट और इसोसीएट प्रोफेसर पत के लिए इंटर्वीव हो चुका है तो दोसी अलग वैकेंसी है यहां पर डियलेट कर लेना देना कम है तो इसको जड़ा इस अपडेट को देख लेते हैं टेट वाली अपडेट कि टेट जब परिच्छा हो जाएक उस अब भेटियो वाली PCS मुख के परिच्छाओं को COVID की बज़े से स्थगित किया जा सकता है अधिनस्ता सेवा चैनायो की सभी परिच्छाओं के स्थगित कर दिया गया तो सिच्चर सथान पहले इससे ही मतलब बंद है इसकूल इसकूल तो बंद कर दिया गया तो ऐसे में सर सही है कि टेट का पेपर होना चाहिए ऐसी बात नहीं लेकिन आपको बता दी इस सर्वे करोना की जो मामले न वो 200 लगवग पीक पर है इस अबडेट को ज़र आप देखें हो तो आपको समझ में आ जागा यार कि एक एक दिन में 3-3 लाग केस आना मतलब बहुत बड़ी बा बाइए सबसे बड़ी बात है दोस्ते में हमारे देश में एक्टिव केसे की संक्या बढ़ती जा रही है 19 लाग से जादा मामले एक्टिव केसे में आ गए ठीक है आगर आप सोच रहूंगे यार कि दिके होता कि पिछली बार जो परोना की केसे बढ़ेते दीरे दीरे बढ सकती है बागी जो भी अप्डेट आईगे अप्डेट हम आपके सामें लाते रहेंगे देखें ठीक है कोई भी अप्डेट आप से छूटे की ने तो कोरोना की चलते दोस्तों बहुत से पेपर को इस्तगित किया गया तो अब आपके मन में एक और सवाल होगा जो हमारी डि अगर आपने डाउन्डोड नहीं किया तो कमेंट डॉक्स में लिंक दे दिया है डिस्किप्शन बॉक्स में भी है इस कूटनी रिजल्ट का भी लिंक दिया गया जैसे दोस्तों रिजल्ट डिकलेर होगा सबसे पहले आप अपना रिजल्ट डाउन्लोड कर पाएंगे हां हैं दोस्तों बात कर रहां था कि डेट सीटको लेकर रेकर धेक हमारा पेपर दोस्तों जो डेट आयु ती नो से लेकर अथारा फर्मभरी तकằng डेट करैसे बेलेट कराया। तो गाई सिंपल थी बात है कि 10 तारीक को चुनाओ है तो हो सकता है कि 10 तारीक वाला पेपर टाला जाए या कुछ ना को देखे करेगी जरूर सरकार ठीक है उसको लेकर आप लोग परिशान मत हुए यह देट में परिवर्तन संभव है यह दोस्तों कोरोना के चलता है परिच्छा को टाला जा सकता दीखे बड़ी बड़ी परिच्छा इस्तिवित हो रही है क्योंकि देखेगा यह जो करोना के कैसे थे 15 दिन के बाद दी सब्सक्राइब करें तो सावगानी दोस्तों रखनी है बाकि जो भी अपडेट आईगी वो अपडेट आपके सामें रखेंगे और देखें आपके मर में जो सवाल है किस बैच के लिए बढ़िया बढ़िया इससे में ऑनलाइन क्लासे चल रही है तो आप उसका फाइदा उ करी अच्छे तरीके थे बाकि जो भी अपडेट आई कि स्कुटे रिजर्ट को हम देंगे आपको और फिल चातरों के लिए दोस्तों बड़ी कबर यही है कि सिच्छकबर्थी की प्रतिया भी दोस्तों फिलाल में तो नहीं आने वाली तब तक आप लोग अपने बैक पेप और आपको क्लियर करिए ताकि आप भी नहीं सी चातरों को सकें मिलते एक और वीडियो में तब तक लिए श्टे कनेक्टेड हैवा नाइस देड़